Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा बंदर संबंधी प्रश्न। दोस्तों दो टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और दोनों ही टाइप के क्वेश्चन मैं आज आपके क्लियर करा दूंगा। क्लियर है तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, एक व्यक्ति 60 फीट ऊंचे खंभे पर चढ़ने का प्रयत्न कर रहा है। वह एक मिनट में 6 फीट चढ़ जाता है लेकिन फिसल कर 4 फीट नीचे आ जाता है, तो ऊपर तक पहुंचने में उसे कितने मिनट लगेंगे? क्लियर दोस्तों, एक व्यक्ति है 60 फीट ऊंचे खंभे पर चढ़ रहा है। ये खंभा है दोस्तों आपका पूरा कितने का, 60 फीट का। इस पर चढ़ने की कोशिश कर रहा है एक व्यक्ति। क्लियर है? तो इसके लिए दोस्तों सबसे आसान तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे आसान तरीका क्या है कि टोटल दूरी कितनी है आपके पास, 60 फीट की है, तो 60 लिख लेंगे। क्लियर है, 60 लिख लेंगे। और वो चढ़ कितना रहा है, एक मिनट में 6 चढ़ रहा है, तो 6 को माइनस कर देंगे। क्लियर है, 6 को माइनस करेंगे, टोटल दूरी लिख लेंगे कितनी है, टोटल लंबाई 60 है। एक मिनट में जितना चढ़ता है उतना माइनस कर देंगे। क्लियर है, और बटे में क्या आ जाएगी, वास्तविक चढ़ाई। वास्तविक चढ़ाई क्या होगी, 6 फीट आपका चढ़ता है, फिर 4 फीट नीचे आ जाता है, तो वास्तव में कितना चढ़ा वो, 2 फीट ही तो चढ़ा। 6 फीट चढ़ा था, 4 फीट फिसल गया, तो वास्तविक चढ़ाई 2 फीट ही तो बची, तो नीचे आएगी आपकी वास्तविक चढ़ाई। और इसमें कर देना है दोस्तों प्लस का 1, बस आपका आंसर आ जाएगा। 60 में से 6 घटाएंगे 54 बटे में 2 प्लस का 1, 2 से काट दो इसको, कितनी बारी कटेगा दोस्तों, सत्ता, इसको काटेंगे 54 को, तो ये कट जाएगा दोस्तों आपका 27 बार। मैं इधर लिख देता हूँ, 27 बार कट गया, प्लस का 1 बचेगा, तो इसको जोड़ देंगे, ये हो जाएगा 28। तो आपसे पूछा क्या गया था कि ऊपर तक पहुंचने में उसे कितने मिनट लगेंगे, 28 मिनट लगेंगे। यही हो गया आपका आंसर। क्लियर हुई दोस्तों बात। अब देखिए इसमें दूसरे टाइप का क्वेश्चन क्या बनता है, मैं यहीं पर आपको बता देता हूं, आगे क्लियर करा दूंगा। यहां पर क्या कह रहा है कि एक मिनट में 6 फीट चढ़ जाता है लेकिन फिसल कर 4 फीट नीचे आ जाता है। अभी इसमें दूसरे मिनट की बात नहीं हुई है दोस्तों। जो दूसरे टाइप का क्वेश्चन बनेगा उसमें क्या कहेगा, दूसरे मिनट में फिसल जाता है, पहले मिनट में चढ़ जाता है और दूसरे मिनट में फिसल जाता है। लेकिन इस क्वेश्चन में कहीं पर भी दूसरे मिनट की बात नहीं हुई है, तो इस ट्रिक से आप उसे बड़ी ही आसानी से कर देंगे। क्लियर है? एक और क्वेश्चन देख लेते हैं जिससे कि और क्लियर हो जाए। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, कितने समय में एक बंदर 60 फीट लंबे पेड़ के शीर्ष को छू लेगा यदि वह एक सेकंड में 3 फीट उछलता है और तुरंत 2 फीट गिर जाता है। अब देखिए क्या है, टोटल लंबाई कितनी है दोस्तों, 60 है, 60 ले लेंगे।
अब माइनस करेंगे कितना, एक मिनट में कितना चढ़ता है, एक सेकंड में कितना, एक सेकंड में कितना चढ़ता है, कितना उछलता है, तीन, तो तीन बटे में क्या आएगी, वास्तविक चढ़ाई। ठीक है, तीन फीट उछला और दो फीट गिर गया तो कितना बचा, एक ही तो बचा, तो नीचे एक आ जाएगा और प्लस कर देंगे वन। साठ में से तीन गया कितना आ जाएगा, सत्तावन, डिवाइड करेंगे एक से, प्लस करेंगे एक को, तो एक से सत्तावन को हमने काटा, सत्तावन ही आ जाएगा, प्लस उसमें एक करेंगे तो कितना आ जाएगा, अट्ठावन आ जाएगा, तो अट्ठावन सेकंड हो जाएगा आपका आंसर। क्लियर दोस्तों, मतलब अट्ठावन सेकंड में चढ़ जाएगा साठ फीट लंबे खंबे को, अट्ठावन हो गया आपका आंसर। समझ में आए दोस्तों बात। जो टोटल लंबाई है, टोटल दूरी है वो लिखेंगे, एक मिनट या फिर एक सेकंड में जितना चढ़ता है उछलता है वो बटे में लिखेंगे वास्तविक। क्लियर है, और उसमें एक जोड़ देना है। तो ये तो पहले टाइप का था, उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। अब देख लेते हैं दूसरे टाइप का। क्लियर दोस्तों, उसमें क्या कंफ्यूजन रहता है वो भी मैं आपका दूर कर देता हूँ। क्लियर दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक बंदर 45 मीटर ऊंचे खंभे पर चढ़ने का प्रयास करता है। पहले एक मिनट में 15 मीटर चढ़ता है, लेकिन दूसरे मिनट में वो 12 मीटर फिसल जाता है। अब बात होगी दोस्तों यहाँ पर दूसरे मिनट की। पहले मैंने बताया था उसमें दूसरे मिनट की बात नहीं थी, लेकिन इसमें दूसरे मिनट की बात हो गई। क्लियर है, दूसरे मिनट में 12 मीटर फिसल जाता है, इस दर से वह कितनी देर में खंबे के शीर्ष पर चढ़ जाएगा। क्लियर दोस्तों, पहले हम यहाँ पर एक खंबा बना लेते हैं। खंबा बन गया, इसकी टोटल ऊंचाई कितनी है, टोटल ऊंचाई है दोस्तों 45 मीटर की। एक मिनट में कितना चढ़ता है, 15। जब वो एक मिनट में दोस्तों आपका 15 चढ़ता है तो इस 15 को बाद में काउंट करेंगे, पहले उससे नीचे वाले 30 को काउंट करेंगे। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात? क्योंकि एक मिनट में जब वो 15 चढ़ता है तो जो लास्ट की मिनट होगी एक, उसमें जब वो छलांग लगाएगा, कूदेगा, तो वो शीर्ष पर पहुंच जाएगा। जैसे 30 चढ़ गया मान लीजिए यहाँ पर, अब 30 चढ़ने के बाद वो एक मिनट में कितना चढ़ रहा है, 15 मीटर। जब 30 चढ़ने के बाद एक मिनट में पूरा 15 चढ़ेगा तो वो यहाँ पर पहुंच जाएगा, फिसलेगा नहीं नीचे को, इसलिए इसे बाद में काउंट करेंगे। समझ में आई दोस्तों बात? आप देखिए पहले मिनट में वो कितना चढ़ता है, पहले मिनट में दोस्तों चढ़ता है 15 मीटर, और दूसरे मिनट में क्या करता है, दूसरे मिनट में फिसल जाता है 12 मीटर। क्लियर है, दूसरे मिनट में फिसल गया 12 मिनट, तो पहली मिनट ये, दूसरी मिनट ये, टोटल मिनट कितनी हो गई, दो। एक मीटर चढ़ने की एक मिनट हो गई चढ़ने की, एक हो गई फिसलने की, टोटल मिनट हो गई दो। और टोटल मिनट में वास्तविक चाल उसकी क्या हो गई, वास्तविक चढ़ाई 15 मीटर चढ़ा, 12 फिसल गया, तो कितना चढ़ पाया वो, 3 मीटर। तो 2 मिनट में वो कितना चढ़ पाया दोस्तों, 3 मिनट चढ़ पाया है। यही तो है, 2 मिनट में कितना चढ़ पाया है, 3 मिनट। क्लियर है। अब 3 मीटर चढ़ पाया है ये 2 मिनट में। अब टोटल पहले से कितना चढ़ना है, 30 चढ़ना है। ठीक है, तो 30 कब चढ़ेगा, 2 में 3 चढ़ा, फिर चार में कितना चढ़ेगा, चार में छः चढ़ेगा। तो डायरेक्ट हम क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई। इस तीन मिनट का हम कितने से मल्टीप्लाई करते हैं दोस्तों, दस से कर देंगे। क्लियर है? तो कितना चढ़ जाएगा वो, तीस चढ़ जाएगा कि नहीं चढ़ जाएगा। तीन का मल्टीप्लाई दस से किया तो यहाँ पर कितना चढ़ गया वो, तीस मीटर। तो दो का मल्टीप्लाई भी अगर मैं दस से कर दूं तो कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा आपका, देखिए दो का मल्टीप्लाई भी अगर मैं दस से कर दूं तो कितना हो जाएगा, दो धाम बीस हो जाएगा। तो बीस मिनट में दोस्तों वो कितना चढ़ गया, तीस मीटर चढ़ गया। यही तो बात है, ये तीस मीटर को चढ़ना है पहले, ठीक है। जब दो मिनट में वो तीन मीटर चढ़ रहा है तो बीस मिनट में चढ़ेगा दोस्तों तीस मीटर। कितनी मिनट लगी है यहाँ तक, बीस मिनट लगी है। अब यहाँ पर आ गया वो बीस मिनट में कहाँ पर आ गया, यहाँ पर। अब एक मिनट में उछलेगा, टॉप पर पहुंच जाएगा, फिर नहीं फिसलेगा, तो उसमें एक मिनट और जोड़ देंगे, टोटल हो जाएगा इक्कीस मिनट आंसर। बात आई दोस्तों समझ में? जब दोस्तों दो मिनट में वो सीधा सीधा तीन मीटर चढ़ रहा है, हमको चढ़ना है तीस। जब दो में तीस चढ़ रहा है तो सीधा सीधा आप हिसाब लगा लेंगे कि बीस मिनट में चढ़ेगा तीस मीटर। जब बीस मिनट में तीस चढ़ गया और जब लास्ट में उछलेगा तब नहीं फिसलेगा, तो एक मिनट में टॉप पे पहुंच जाएगा। बीस पहले से एक और जोड़ दो, इक्कीस मिनट हो गया आपका आंसर। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन में कोई भी डाउट नहीं होगा। क्लियर है? अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक बंदर पहले मिनट में दस मीटर चढ़ता है। देखिए पहले मिनट में कितना चढ़ता है वो, दस मीटर। क्लियर है? दूसरे मिनट में चार मीटर फिसलता है। दूसरे मिनट में क्या करता है, चार मीटर फिसलता है। पहले मिनट चढ़ने की दूसरे मिनट फिसलने की कितनी मिनट होगी, दो। वास्तविक चढ़ाई कितनी होगी, दस मीटर चढ़ा, चार फिसल गया, छः हो गया। तो दो मिनट में वो कितना चढ़ रहा है, छः चढ़ रहा है। यहाँ पर क्या है दोस्तों, आपको एक खंबा बना लेते हैं जिस पर चढ़ता है वो। खंबा क्या है दोस्तों आपका, नब्बे मीटर का। टोटल खंबा है नब्बे मीटर का। क्लियर है? टोटल खंबा है नब्बे का। यहाँ पर नब्बे आएगा, यहाँ पर चढ़ना है दोस्तों यहाँ से। क्लियर है? अब दो मिनट में वो छः चढ़ता है, दो मिनट में कितना चढ़ता है, छः। अब देखिए एक मिनट में दस चढ़ता है, तो मैंने आपको क्या बताया, जो लास्ट का दस है उसे बाद में लगाएंगे, पहले यहाँ तक कितना बचेगा, यहाँ से लेके यहाँ तक अस्सी बचेगा, उसे चढ़ लेते हैं। क्लियर है? अब देखिए छः के पहाड़े में तो अस्सी नहीं आता है। पिछला क्वेश्चन था तीन मिनट में चढ़ रहा था तीन मीटर, दो मिनट में तीन मीटर चढ़ रहा तो तीन के पहाड़े में तीस आता है, लेकिन यहाँ पर छः के पहाड़े में तो अस्सी नहीं आता है। तो कोई बात नहीं, हमें टोटल नब्बे चढ़ना है ना, तो नब्बे से कम तक हम अस्सी का पहाड़ा ले लेंगे छः का। क्लियर है? अब छः से यहाँ पर कहाँ तक पहुँच जाएगा वो, अस्सी से ज़्यादा और नब्बे से कम कहाँ तक चढ़ जाएगा दोस्तों, चौदह छिक्के कितना होता है, चौरासी। क्लियर है? कितना होता है, चौरासी। चौदह से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ भी आप क्या करेंगे, चौदह से मल्टीप्लाई कर दो।
चौदह दूनी कितना हो गया अट्ठाईस, और चौदह छिंग कितना हो गया चौरासी। तो अट्ठाईस मिनट में वो कितना चढ़ रहा है, चौरासी मीटर चढ़ रहा है, मतलब यहाँ कहीं तक आ जाएगा चौरासी। नब्बे था टोटल, चौरासी तक चढ़ गया, कितना बचा छः, यही तो बचा। अब अट्ठाईस मिनट लगे हैं, चौरासी तक कितने मिनट लगे हैं अट्ठासी, क्लियर है, अट्ठाईस मिनट लगे हैं, बचा कितना है छः, तो छः ऊपर रख देंगे, क्लियर है, बचा कितना है छः, छः ऊपर रख देंगे, और चढ़ता कितना है दस, दस नीचे रख देंगे, दो से काटो तीन बार, दो से काटो पाँच बार, तो अट्ठाईस से ही तीन बट्टे पाँच मिनट का समय लगेगा। ये हो गया आपका आंसर। जब ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो वो भी तो मुझे करना सिखाना है आपको, कैसे करेंगे। अट्ठाईस मिनट में चढ़ गया चौरासी, अब टोटल चढ़ने के लिए कितना बचा है छः, तो छः ऊपर रखेंगे, जो टोटल बचा है चढ़ने के लिए उसे ऊपर, और एक मिनट में कितना चढ़ता है उसे नीचे रख लीजिए, बस आगे आपका आंसर कट सकता है तो काट लेंगे, अगर नहीं कटता तो ऐसे ही छोड़ देते। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गई बात? मैं उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो बंदर संबंधी दोनों ही टाइप के मैंने आपको सवाल बता दिए हैं, चाहे कैसा भी सवाल पूछ ले, अब आप उसमें कंफ्यूज नहीं होंगे। क्लियर है दोस्तों? यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।